नमस्ते। तो आज हम एक और रीडिंग करने वाले हैं और आज हम देखेंगे कि किस्मत में क्या लिखा है आपके, किससे होगी आपकी शादी, वो इंसान कैसा होगा, उसका जो जो कुछ भी आएगा मैं आपको बताऊंगी, उसका जॉब, करियर, जो कुछ भी वो करता होगा, जैसे भी उसकी पर्सनालिटी होगी, ठीक है, उनके नाम का अक्षर क्या होगा, सब कुछ हम देखने की कोशिश करने वाले हैं, ठीक है। तो आपको क्या करना है, अपनी राशि सिलेक्ट करनी है और जिनको राशि से पसंद नहीं आता है वो ये पाइल सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। ये राशि मेष, वृषभ, मिथुन, कर्क, सिंह, कन्या राशि है, ठीक है। और इनके लिए अगर राशि से आपको नहीं सिलेक्ट करना है तो ये है पाइल नंबर वन, ठीक है। और यहाँ पर है तुला, वृश्चिक, धनु, मकर, कुंभ, मीन राशि, ठीक है। और अगर राशि से नहीं सिलेक्ट करना है तो ये है पाइल नंबर टू, ओके। आपको इसमें से एक पाइल सिलेक्ट करना है और अपनी रीडिंग पर जाकर अपनी रीडिंग को देखना है। हम आखिरी में एक सवाल भी देखेंगे, यस नो की रीडिंग करेंगे। जो भी आपका शादी को लेकर सवाल हो उसको हम आखिरी में देखेंगे और हम र्यून्स की भी रीडिंग करने वाले हैं, ठीक है। इसको आखिरी में करेंगे, ठीक है। तो ये है आपके पाइल, ठीक है। आपको सोच समझ कर इसमें से पाइल सिलेक्ट करना है और अगर राशि के ऊपर जाते हो तो आपको अपनी राशि देखनी है किस ग्रुप में आती है और वही रीडिंग आपको देखनी है। पाइल नंबर वन, जिन्होंने भी चुन लिया है पाइल नंबर वन, देखते हैं किससे होगी आपकी शादी, किस्मत में लिखा क्या है आपके, शादी किससे होगी और रिश्ता भी कैसा रहेगा, सब कुछ देखेंगे, ठीक है। कैसा है आपके किस्मत में आपके हस्बैंड या वाइफ। सबसे पहले क्वीन ऑफ कप्स, ये जो कोई भी इंसान होगा इसकी राशि कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसी हो सकती है। ये इंसान आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करेगा, बहुत ज़्यादा। अगर आप एक लड़की हो तो एक फादर की तरह आपकी केयर करेगा, अगर आप एक लड़का हो तो ये इंसान मदर की तरह आपकी जो वाइफ होगी वो आपकी केयर करेगी। शादी के बाद आपको ऐसा फील ही नहीं होगा कि इंसान कोई पराया है, ये कोई अजनबी है। इतना ज़्यादा आपको अपना बनाने की कोशिश करेगा और बहुत ही इमोशंस उसके दिल में आपके लिए होंगे और वो कभी भी आपका बुरा नहीं चाहेगा। वो हर वक्त आपकी अच्छाई के बारे में सोचेगा, हर वक्त आपके भलाई के बारे में सोचता रहेगा, ठीक है। तो ये बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जी यहाँ पर आ चुके हैं।
और जैसे ही आप दोनों की शादी होगी तो आपको लगेगा कि ये सबसे बेस्ट किंग या क्वीन है आपके लिए, ठीक है। तो ये एनर्जी यहाँ पर आई है। क्वीन ऑफ वॉन्ड्स, अट्रैक्शन तो गजब का होगा गाइस, आपको पहली नज़र में इंसान पसंद तो आ जाएगा। इसकी पर्सनालिटी ही इतनी ज़्यादा अट्रैक्टिव होगी कि मैं क्या बोलूँ। और इस इंसान के अंदर ना आप जो पाइल सेलेक्ट किया है इसमें बहुत फायर होगा, ठीक है, बहुत ही बोल्ड, बहुत ही हॉट एंड सेक्सी ऐसा लुक होगा। और उस इंसान की नज़र में आप भी, ठीक है, उस इंसान को लगेगा आप भी वैसे ही हो, मतलब कि आपको छूने को मन करेगा इस इंसान का, बार बार आपको छूने को मन करेगा। आपके जो हस्बैंड या वाइफ है उनके लिए आप एक मैग्नेट बन जाओगे, उनके लिए आप एक चुंबक की तरह काम करोगे, ठीक है। और सेम आपके लिए भी कि इस इंसान की भी जो पर्सनालिटी है गजब की रहने वाली है। अगर लड़की है तो बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल, लड़का भी है तो बहुत ज़्यादा हैंडसम, कोई भी खींचा चला आए ऐसी पर्सनालिटी आपके future spouse की रहने वाली है। राशि हो सकती है एरीज, लियो, सजिटेरियस, ठीक है। और एक लीडरशिप क्वालिटी गजब की होगी। ये जहां पर भी होंगे हाई पोजीशन पर होंगे, लोग इनके हाथों के नीचे काम करेंगे, ठीक है। और क्या है, एस ऑफ वॉन्ड्स, देखो वापस वही एनर्जी आई है कि इस इंसान के अंदर फायर बहुत ज़्यादा होगी, बेडरूम केमिस्ट्री है वो गजब की रहने वाली है, क्योंकि इस इंसान को आपके लिए इतना ज़्यादा अट्रैक्शन होगा कि वो इंसान शब्दों में बयान भी नहीं कर सकता। मतलब हर वक्त आपकी तरफ आने की चाहत इतनी ज़्यादा होगी इस इंसान के अंदर, और हर वक्त जिस जितनी बार आप मिलोगे, ठीक है, जितनी बार आप दोनों एक रूप होंगे, जितनी बार मिलोगे उतनी बार इस इंसान को कुछ नयापन लगेगा, ठीक है। वो इंसान कभी आपसे बोर नहीं होगा। इस इंसान को हर वक्त आप में एक नयापन दिखेगा, ठीक है, और उतना ही ज़्यादा अट्रैक्शन भी होगा। फिजिकल रिलेशन बहुत अच्छे रहेंगे आप दोनों के बीच में, ठीक है। टेन ऑफ पेंटिकल्स, इस इंसान का परिवार बहुत बड़ा हो सकता है। इस इंसान के घर में बुजुर्ग इंसान भी होंगे, दादाजी, दादी, बहुत बड़ा परिवार, भाई, ठीक है, उनका परिवार। तो आपका परिवार बहुत बड़ा हो सकता है, चाहे आप साथ रहे या ना रहे, चाहे आप जॉब के लिए, करियर के लिए आप किसी सिटी में चले गए, फिर आप अलग रहने लगे, ऐसा हो सकता है, लेकिन आपका परिवार बहुत बड़ा होगा, ठीक है। इस इंसान के पास पैसों की कमी नहीं होगी। इस इंसान का जो परिवार होगा रिच परिवार से आएगा ये पर्सन, ठीक है। टोरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न राशि हो सकती है। और एक बात की हमेशा इंसान अपने घर में जो बुजुर्ग लोग हैं उनकी हमेशा रिस्पेक्ट करेगा और उनसे हमेशा गाइडेंस लेगा, ठीक है। और किंग ऑफ वॉन्ड्स और क्वीन ऑफ वॉन्ड्स, ये जो दोनों कार्ड यहाँ पर आए हैं ना गाइस, आपकी जोड़ी जैसे कि मेड फॉर ईच अदर ऐसी दिखने वाली है। आपको भी लोग कहेंगे कि यार हाँ ये इंसान है जैसा कि तेरे लिए ही बना है, और उनको भी लोग जाकर यही कहेंगे कि यार तुम्हारी जोड़ी बहुत परफेक्ट है, जैसे कि तुम दोनों एक दूसरे के लिए ही बने हो। तो दोनों में भी गजब का आकर्षण रहने वाला है। ये जोड़ी मेड फॉर ईच अदर रहने वाली है। पैसों की कमी इस इंसान के पास नहीं रहेगी। बहुत चांसेस है कि इनका कोई बिजनेस हो सकता है, ठीक है, परिवार का कोई बिजनेस हो सकता है, और हो सकता है कि इंसान बाद में उसको संभाले, ऐसा भी हो सकता है। गवर्नमेंट जॉब के होने के चांसेस भी बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है। कुछ लोगों के लिए गवर्नमेंट जॉब में हो सकते हैं, तो कुछ लोगों के लिए कोई परिवार का बहुत बड़ा बिजनेस हो सकता है, उसको आपके पर्सन संभालेंगे, ठीक है। जब आप इस इंसान के ज़िंदगी में आओगे ना, ये इंसान अपनी बॉडी की तरफ, अपनी ब्यूटी की तरफ बहुत ज़्यादा फोकस करेंगे। जैसे कि अगर वो आपके सामने आएंगे तो उनको बहुत हैंडसम दिखना है। अगर लड़का है तो उसको बहुत हैंडसम दिखना है आपके सामने, अगर लड़की है तो उसको बहुत ब्यूटीफुल दिखना है आपके सामने। तो इसके लिए पूरी पूरी कोशिश करेंगे वो कि उस, उसको ब्यूटीफुल दिखना है। बस आपके दिल की धड़कन बन जाना है, आपके दिल पर जैसे कि छाप पाड़ना चाहते हैं वो, ठीक है। आपके सामने बहुत ही हैंडसम और ब्यूटीफुल दिखने की कोशिश इंसान बरकरार <laughs> रखेगा, ठीक है। और टू ऑफ कप्स, प्यार भर भर के रहेगा आप दोनों के बीच में। किसी भी चीज़ की कमी मुझे यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं दिखाई दे रही है। नाइन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी यहाँ पर आई है। ये इंसान बिजनेस कर सकता है, बहुत चांसेस है कि इंसान बिजनेस कर सकता है और प्यार में कोई भी कमी नहीं रहेगी गाइस। और आप दोनों शेयर भी करोगे एक दूसरे से, ठीक है। जो कि जो भी दिल में है आप भी बोलोगे उनको और वो भी बोलेंगे आपको। इनके बाल घुंघराले हो सकते हैं, ठीक है, कर्ली हेयर हो सकते हैं, सुनहरे बाल हो सकते हैं, ब्लैक भी हो सकते हैं। इनको आसमानी कलर, ग्रीन कलर, ठीक है, पर्पल कलर, ऐसे colour, red colour, yellow colour, ये कलर बहुत पसंद होंगे, ठीक है। और जोड़ी तो बहुत खूबसूरत लगेगी आपकी शादी के बाद, बहुत खूबसूरत दिखोगे आप दोनों एक दूसरे के साथ, ठीक है। अगर ये लड़की है तो बहुत ही मॉडर्न ख्यालात की हो सकती है, ठीक है। उसको मॉडर्न कपड़े पहनना बहुत अच्छा लगेगा, ठीक है। वो ट्रेडिशनल लुक उसको ज़्यादा पसंद नहीं आएगा, उसको वेस्टर्न कपड़े पहनना बहुत अच्छा लगेगा अगर लड़की है तो, ठीक है। और यहाँ पर नाइन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है। इस इंसान के अंदर इतना दम होगा कि वो अपने दम पर भी बहुत कुछ हासिल कर सकता है, ठीक है। परिवार का तो होगा ही होगा पैसा, ठीक है, परिवार के पास तो बहुत पैसा होगा, रिच भी होगी इनका परिवार, लेकिन खुद के दम पर हासिल करने की भी इस इंसान के अंदर ताकत होगी। लेकिन ये इंसान थोड़ा सेल्फिश हो सकता है। आपके लिए तो कुछ, अ, ऐसा कुछ सेल्फिशनेस ये दिखाएगा नहीं, लेकिन ज़माने के लिए इंसान बहुत सेल्फिश होगा। अगर कोई और इसको डिस्क्राइब करे तो वो इंसान क्या बोलेगा कि यार तेरा हस्बैंड या तेरी वाइफ ना बहुत ब्यूटीफुल भी है, बहुत अच्छी भी है, उसका स्वभाव भी बहुत अच्छा है, लेकिन वो ना बड़ा सेल्फिश है।
ऐसे लोग उनके बारे में कहेंगे कि ये ना खुद के बारे में ज़्यादा सोचता है और अच्छी भी है। आज के ज़माने में इंसान को खुद के बारे में सोचना बहुत ज़रूरी है। जो इंसान दूसरों के बारे में सोचता रहेगा तो फिर वो सोचता ही रह गया, उसने अपने लिए कुछ नहीं किया। तो ये इंसान ऐसा है कि अपने परिवार के बारे में देखेगा, अपने फैमिली को खुश रखने के बारे में सोचेगा, आपको खुशियाँ देने के बारे में सोचेगा। ये इंसान ज़माने के बारे में इतना ज़्यादा नहीं सोचेगा। कौन क्या कहता है इसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इसको अगर किसी ने कुछ बोल भी दिया कि तुम ये गलत कर रहे हो तो बोलेगा यार इसमें मेरी भलाई है, मेरे परिवार की भलाई है, मुझे किसी और से कोई लेना देना नहीं है। तो ये इंसान ऐसा है कि इसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है लोग क्या कहते हैं। ये सिर्फ अपना फ़ायदा देखेगा, अपने परिवार का फ़ायदा देखेगा, आपको खुश करने के बारे में सोचेगा, ठीक है। और अपनी गलतियों पर, मतलब ये इंसान ऐसा होगा कि अपनी गलती को सबसे ज़्यादा जल्दी पकड़ लेगा। ऐसा नहीं कि अगर गलतियां करेगा तो उसको मानेगा ही नहीं, नहीं, अपनी गलती को उल्टा ये सबसे ज़्यादा पकड़ेगा कि हाँ यार ये मेरी गलती हो गई यार, मैंने ऐसा नहीं करना चाहिए था, ठीक है। तो पैसों की, ठीक है, भौतिक सुखों की आपको यहाँ पर इस इंसान के साथ जब शादी होगी तो किसी भी चीज़ की कमी यहाँ पर मुझे नहीं दिखाई दे रही है, ठीक है। कभी-कभी आप दोनों के बीच में नोकझोंक हो सकती है, लेकिन नोकझोंक जितनी बार होगी उतना ही ज़्यादा प्यार आप दोनों के बीच में बढ़ता रहेगा, क्योंकि ये इंसान आपको इतना ज़्यादा प्यार देगा कि आप अपना मायका ही भूल जाओगे। अगर आप एक लड़की है और शादी करके इस इंसान के घर जब जाओगे तो इतना ज़्यादा प्यार आपको मिलेगा, इस इंसान से भी प्यार मिलेगा, इस इंसान के परिवार से भी आपको प्यार मिलेगा। इनकी सिस्टर, फादर, मदर, जो कोई भी घर में लोग हैं वो भी आपको इतना भर भर के प्यार देंगे कि मैं क्या बोलूँ। जेठानी देवरानी भी हो सकती है आपकी, अगर आप एक लड़की है तो, और वो भी आपको बहुत प्यार देंगे, संभालेंगे आपको, ठीक है। अगर आप छोटी है तो वो आपको सिखाएंगे बहुत सारी चीज़ें, आपको, अ, अपने जो उनका जो परिवार है, जो उनके चाल चलन है, या जैसे कि, अ, हर किसी की रूढ़ी परंपरा अलग होती है, तो वो आपको सब कुछ सिखा देंगे कि हमारे घर में ऐसा होता है, ये ऐसा होता है। मतलब ऐसा नहीं कि अगर आपको कुछ आता नहीं है तो वो आपको ब्लेम करेंगे कि अरे यार इसको तो कुछ आता ही नहीं, ऐसा नहीं। वो आपको सिखाएंगे कि बेटा ये ऐसा नहीं ऐसा करना है, वो वैसा नहीं वो वैसा करना है, मतलब सब कुछ आपको सिखाएंगे, वो भी प्यार से, ठीक है। तो शादी के बाद आपका जो जीवन है बहुत ही खूबसूरत रहेगा गाइज। किसी भी चीज़ की कमी आपके future spouse में नहीं दिखाई दे रही है। बहुत ही ब्यूटीफुल लाइफ आपकी रहने वाली है। एंजल से देखते हैं क्या गाइडेंस है आपके लिए। देखो मैंने बोला था ना आपको कि आपके जो परिवार वाले लोग हैं वो आपको हमेशा, देखो अबंडेंस भी है यहाँ पर। देखो गाइस, ये जो टेन ऑफ पेंटाकल्स की एनर्जी है वापस वही एनर्जी यहाँ पर आ चुकी है कि वो लोग आपको संभाल लेंगे, वो आपके परिवार वाले आपको बहुत हेल्प करेंगे हर चीज़ में, ठीक है। अगर आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा तो वो आपको समझाएंगे। और यहाँ पर अबंडेंस बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर आपको खुशियाँ, ठीक है, जिस भी चीज़ को आप खुशियाँ मानते हो, चाहे पैसा हो, चाहे रिश्ते, अच्छे से रिश्ते हो, वो सब कुछ यहाँ पर आपको मिलते हुए दिखाई दे रहा है। और जब भी इंसान के साथ आप शादी करोगे तो आपको अपने इंट्यूशन पावर का इस्तेमाल करना है, ठीक है। किसी की बातों में आकर आपको, जब आपके लिए रिश्ते आएंगे ना, तो किसी की बातों में आकर आपको नहीं तय करना है। आपको अपनी इंट्यूशन की सुननी है कि क्या ये इंसान मेरे लिए सही है, और तब जाके आपको डिसीजन लेना है, ठीक है। और क्या है, बहुत ही ज़्यादा आप दोनों के अंदर एक मैच्योरिटी, ठीक है, आप भी मैच्योर होंगे, वो पर्सन भी, और स्पिरिचुअलिटी की तरफ आप दोनों जाने वाले हो शादी के बाद। हो सकता है कि ये आपके जो पर्सन है वो बहुत स्पिरिचुअल होंगे और शादी के बाद वो आपको भी स्पिरिचुअलिटी की तरफ लेकर जाएंगे। वो इंसान मेडिटेशन वगैरह इसमें बहुत विश्वास करते होंगे, भगवान के ऊपर बहुत विश्वास रखते होंगे, और वो सब कुछ मैच्योरिटी उनके अंदर होगी। सही पाथ पर, सही रास्ते पर चलने वाला आपका future spouse होगा, ठीक है। और बॉटम में देखो सेक्सुअल फ्रीडम, ये इंसान आपको जब भी मिलेगा तो इस इंसान को ऐसा लगेगा कि उसको कोई रोक टोक नहीं चलेगी, ठीक है। मैंने जैसे कि बोला कि बहुत ही अट्रैक्शन आपकी जो बेडरूम केमिस्ट्री है गजब की रहने वाली है, ठीक है। तो इस इंसान को ऐसा लगेगा कि उसको रोक टोक नहीं चलेगी, जो उसको करना है बस करने दो, आपके करीब आने दो, आपके ये इंसान आपके आगे पीछे मंडराएगा, ठीक है, आपको अकेला नहीं छोड़ेगा। बहुत ज़्यादा आपके करीब आने की जो चाहत और कंपैटिबिलिटी जो है दिन ब दिन इंक्रीज होती जाएगी। इस इंसान की नज़र में आप बहुत कीमती होंगे, ठीक है, बहुत ब्यूटीफुल और बहुत ही कीमती होंगे इसकी नज़र में आप। और आप दोनों की जो कंपैटिबिलिटी है पहले भी अच्छी होगी और दिन ब दिन जितने ज़्यादा आप एक दूसरे के साथ रहोगे वो इंक्रीज होती जाएगी, उतने ही ज़्यादा आप एक दूसरे के लिए परफेक्ट होते जाओगे। तो बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जी यहाँ पर आई है गाइस। मुझे नहीं लगता कि आपको किसी भी चीज़ की यहाँ पर कमी रहेगी। बहुत ही ज़्यादा सेक्सुअल लाइफ भी आपकी बहुत ही ज़बरदस्त रहने वाली है। आपने सोचा भी नहीं होगा इतना ज़्यादा बहुत ही कंप्लीट कंप्लीशन आएगा आपकी लाइफ में, ठीक है। इस इंसान के मिलने के बाद कंप्लीशन आएगा। कब तक होगी आपकी शादी, इसका जवाब ढूंढते हैं। कुछ लोगों के लिए तो बहुत जल्द दो महीने के अंदर आपकी शादी होने वाली है। मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पर भी देखो टू ऑफ कप्स है, यहाँ पर भी टू ऑफ कप्स है। कुछ लोग तो यहाँ पर ऐसे भी है कि शादी के पहले आप एक दूसरे को प्रपोज भी करोगे, ठीक है। कुछ लोग ऐसे भी है कि love marriage भी हो सकती है। हर किसी के साथ हर बात रेजोनेट नहीं होगी, लेकिन हाँ, शादी के अगर अरेंज मैरिज भी होगी आपकी, तो जब ये लड़का आपको देखने के लिए आएगा तो आप शादी के पहले इतना ज़्यादा घुल मिल जाओगे एक दूसरे के साथ, बहुत ज़्यादा ऑनलाइन बातें करोगे, बहुत बातें होगी आप दोनों के बीच में, और तब जाके आप दोनों की शादी होगी।
मतलब आप शादी के पहले भी एक दूसरे को समझ पाओगे, ठीक है। तो दो महीने, ठीक है, और बहुत भर भर के प्यार होगा इस रिश्ते में, आप दोनों भी एक दूसरे को बहुत ज़्यादा पसंद करोगे, ठीक है। तो कुछ लोगों के लिए दो महीने का वक्त दिखाई दे रहा है यहाँ पर, और god की, एंजल की बहुत ब्लेसिंग होगी इस रिश्ते पर। कुछ लोगों के लिए आठ महीने का वक्त भी लग सकता है, ठीक है। ये जब आपका रिश्ता बनेगा ना तो कुछ एफर्ट डालने होंगे, मतलब एकदम जब ये इंसान आपको देखने के लिए आएगा, ठीक है, तो तुरंत आप दोनों की शादी फिक्स नहीं होगी। कुछ एफर्ट डालने होंगे आपके परिवार वालों को या इनके परिवार, कोई तो एक हो सकता है कि ऐसा, या तो आपके माता पिता इनकार कर दे इस इंसान को, या इस इंसान के माता पिता इनकार कर दे कि यार कुछ तो मैच नहीं हो रहा, मतलब परिवार फाइनेंस की वजह से रुकावट आ सकती है इस रिश्ते में। या तो इस इंसान का परिवार कह सकता है कि वो हमारे बराबरी के नहीं है, ठीक है, तो हम कैसे शादी करें, या आपका परिवार कह सकता है कि वो इंसान आपकी बराबरी का नहीं है फाइनेंस में, तो हम कैसे शादी करें। होता ना समाज में कि बराबरी बहुत देखते हैं कि लेवल एक जैसी होनी चाहिए, तो ऐसे कुछ ऑब्स्टिकल्स इस रिश्ते में आ सकते हैं, लेकिन शादी आपकी उसी इंसान के साथ होगी चाहे कितने भी ऑब्स्टिकल आए, ठीक है। एट ऑफ पेंटाकल्स की एनर्जी, आपका पर्सन बहुत हार्डवर्किंग होगा, बहुत मेहनती होगा और उतना ही ज़्यादा वो आपसे प्यार करेगा, ठीक है। तो शादी आखिरी में हो जाएगी, ऑब्स्टिकल्स आ सकते हैं, रुकावटें आ सकती हैं। अब जो भी आपका सवाल है उसको पूछ लीजिएगा, हम देखते हैं यस और no. Universe please guide me. मेरे जो भी व्यूवर्स हैं उनने शादी को लेकर जो भी सवाल किया है उसका आंसर क्या है। Universe please guide me, please help me. मेरे जो भी व्यूवर्स हैं उनने जो भी सवाल किया है उसका आंसर क्या है, यस है या नो है। Universe please help me. यहाँ पर आंसर यस आ चुका है गाइस। जो भी आपका सवाल है बस खुश हो जाइएगा, आपका आंसर यहाँ पर यस आ चुका है डेफिनेटली, बहुत ही ब्यूटीफुल, ठीक है। अब देखते हैं उनके नाम का अक्षर क्या हो सकता है, ठीक है। पाइसी हो सकते हैं आपके future spouse, के से उनका नाम शुरू हो सकता है, फोर नंबर है यहाँ पर आ चुका है। अब ये जो डेट आ रही है, या तो इस डेट को आपकी पहली बार मुलाकात हो सकती है, या तो ये डेट आपकी शादी की डेट हो सकती है, या तो आपके पर्सन की जो future spouse है आपके उनकी बर्थ डेट हो सकती है। तो फोर नंबर है, ट्वेल्व नंबर है, यहाँ पर नंबर पंद्रह है, दो नंबर है, यहाँ पर नंबर टेन है, यहाँ पर वन नंबर है, आई से उनका नाम शुरू हो सकता है। गिफ्ट बहुत भर भर के गिफ्ट देंगे ये पर्सन आपको बहुत ज़्यादा। नंबर सेवन है, नंबर फोर है, नंबर नाइन है, जी से उनका नाम शुरू हो सकता है, एट नंबर है, वापस नाइन नंबर है, एच से उनका नाम शुरू हो सकता है। शादी के पहले ही आप बहुत मैसेज के ऊपर बात करने वाले हो, ठीक है। और यहाँ पर नंबर फोर है, सक्सेस, ये रिश्ता बहुत सक्सेसफुल बनने वाला है। मतलब आखिरी दम तक एक दूसरे के साथ रहोगे, बहुत अच्छी तरह से आपका ये शादी का रिश्ता निभ जाएगा, ठीक है। वी से उनका नाम शुरू हो सकता है, वो चश्मिश हो सकते हैं, चार आंखें हो सकती है उनकी, या उनका नज़रिया अलग हो सकता है दूसरों से। स्कॉर्पियन हो सकते हैं। और love, प्यार भर भर के रहेगा इस रिश्ते में, प्यार की कोई कमी नहीं रहेगी। पी से उनका नाम शुरू हो सकता है, वो टोरस हो सकते हैं, वन नंबर हो सकता है उनका। कंट्रोल हो सकता है इंसान कभी-कभी अपने जो इमोशंस है या जो अपना गुस्सा है उसके ऊपर कंट्रोल करे। लोगों को सलाह, ठीक है, सलाह देंगे लोगों को। इस इंसान की डेस्टिनी बहुत खूबसूरत है और ये इंसान अपनी किस्मत पर बहुत नाज करेगा कि इसको आप मिलोगे, ठीक है। और यहाँ पर है लॉयल रहेंगे आपके लिए, कोई धोखाधड़ी नहीं, ठीक है, बहुत लॉयल रहेंगे। नंबर इक्कीस, ई से नाम शुरू हो सकता है। यहाँ पर यल है, दो बार यल है, ठीक है। के से नाम शुरू हो सकता है, जे से शुरू हो सकता है, ए से शुरू हो सकता है। Number five, number four, number four H है यहाँ पर, वी है और वापस सेवन नंबर है। पीस, बहुत पीस, बहुत सुकून मिलेगा जब आप दोनों एक दूसरे के साथ होंगे। बी से नाम शुरू हो सकता है, रेड रोज, ये इंसान आपको प्रपोज कर सकते हैं शादी से पहले, ऐसा भी है, रेड रोज दे सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर एफ है, ई है, वाई है, नंबर फाइव है, नंबर सिक्स है, टी अक्षर है, यस, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी यस आंसर आया है और यहाँ पर भी यस, जो भी आपका सवाल है आंसर है यस। ट्रू love, सच्चा प्यार होगा इस इंसान का, कोई धोखाधड़ी नहीं, कोई फरेब नहीं। एक्वेरियस हो सकते हैं, ट्वेंटी सेवन बर्थडे हो सकती है, ट्वेंटी फाइव बर्थडे हो सकती है। वी से उनका नाम शुरू हो सकता है, ओ से शुरू हो सकता है, यम से शुरू हो सकता है, यफ से भी उनका नाम शुरू हो सकता है। तो ये कुछ उनके नाम के अक्षर। इस इंसान का करियर क्या होगा? पहले तो इंसान बहुत हार्डवर्किंग होगा, ठीक है, जो भी करेगा पूरी लगन के साथ करेगा। ये बिल्डर हो सकते हैं, गवर्नमेंट जॉब के ज़्यादा चांसेस है गवर्नमेंट जॉब में हो सकते हैं, पायलट हो सकते हैं, ठीक है, कुछ ऐसा काम कर सकते हैं जो ऑनलाइन हो, ठीक है, ऑनलाइन बिजनेस हो सकता है, या कला क्षेत्र में हो सकते हैं, मीडिया में हो सकते हैं, पत्रकार हो सकते हैं, कुछ लोगों के लिए फायर ब्रिगेड में हो सकते हैं, ठीक है, गैस एजेंसी जो होती है वहाँ पर हो सकते हैं। कुछ लोगों के लिए किसी मंदिर के ट्रस्टी भी हो सकते हैं, या इनका जो परिवार होगा बहुत स्पिरिचुअल होगा, ठीक है। कुछ लोगों के लिए यहाँ पर ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि कोई फूल, जैसे कि गुलाब का फूल जो बुके वगैरह होते हैं, उसका कोई बिजनेस हो सकता है। और कुछ लोगों के लिए बिल्डर तो मैंने पहले बता दिया आपको, बिल्डर हो सकते हैं वो, कारपेंटर जो फर्नीचर की शॉप होती है वैसे कोई हो सकता है। और जहाँ पर भी होंगे बहुत हाई पोजीशन पर होंगे, अगर गवर्नमेंट जॉब में ये होंगे तो हाई पोजीशन पर होंगे, ठीक है। ये कुछ यहाँ पर बातें दिखाई दे रही हैं। सिंगर भी हो सकते हैं, ठीक है, कुछ लोग लिए सिंगर भी हो सकते हैं आपके future spouse, या उनको गाना गाना बहुत अच्छा लगता होगा। अब र्यून्स की रीडिंग करेंगे हम, क्या आता है देखते हैं। ओके गाइज, आपकी तो लॉटरी लग गई है, कोई टेंशन नहीं रहेगा इस इंसान के साथ शादी करके, कोई भी टेंशन नहीं रहेगी। इस इंसान के साथ शादी करके आपको फाइनेंशियल तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं रहने वाली, फाइनेंस बहुत अच्छा होगा इनका, ठीक है, वेल्थ बहुत अच्छी होगी और सक्सेसफुल तो वो इंसान अपनी लाइफ में होने वाला है डेफिनेटली। इनकम सोर्स बहुत अच्छा होगा इस इंसान का, फाइनेंशियल गेन बहुत अच्छे होंगे। इस इंसान के बहुत बड़े बड़े सपने होंगे और वो इंसान अपने बड़े बड़े सपनों को पूरा करने की पूरी पूरी कोशिश करेगा। ये इंसान बहुत इमोशनल होगा, बहुत ज़्यादा इमोशनल, इसके दिल में प्यार ही प्यार होगा आपके लिए, बहुत केयर करेगा आपकी और इस रिश्ते को सक्सेसफुल बनाने में पूरा पूरा एफर्ट डालने वाले हैं आपके future spouse. ये रिश्ता फेविकॉल का जोड़ है, टूटेगा नहीं, ठीक है। तो ये कुछ एनर्जी यहाँ पर आई है। I hope आपको रीडिंग पसंद आई होगी। Like share and subscribe. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। PILE NUMBER 2, जिन्होंने भी सिलेक्ट किया है PILE NUMBER 2, जिनकी भी राशि है तुला, वृश्चिक, धनु, मकर, कुंभ, मीन राशि। देखते हैं आपकी किस्मत में कैसा future spouse है, किसके साथ आपकी शादी होने वाली है, कैसा शादी के बाद रिश्ता रहेगा आप दोनों का, सब कुछ देखेंगे। उनका करियर क्या हो सकता है, स्वभाव कैसे हो सकता है, नाम का अक्षर क्या हो सकता है, जितना भी यहाँ पर दिखेगा मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। सबसे पहले तो आपके साथ जिसके भी शादी होगी, आपकी शादीशुदा लाइफ में स्टेबिलिटी बहुत होगी, ठीक है। मतलब ये जो रिश्ता है वो हमेशा, ठीक है, एक मजबूत जोड़ बनकर रहेगा, स्टेबिलिटी होगी इस रिश्ते में, ठीक है। देखते हैं अब क्या कुछ आता है यहाँ पर। सबसे पहले ये जो इंसान होगा इसका दिल टूटा हुआ होगा। शादी के पहले, शादी के पहले ये किसी के साथ relationship में होगा और इसको बहुत बुरी तरह से इसका दिल तोड़ दिया होगा उस इंसान ने।
ये इंसान जब आपकी ज़िंदगी में आएगा तो बहुत अंदर से बिखरा हुआ सा होगा, टूटा हुआ सा होगा। आप इस इंसान को पूरी तरह से हील करने वाले हो। आप जैसे कि इस इंसान के दर्द की दवा बन जाओगे। जब ये इंसान आपके लाइफ में आएगा तो उसको ऐसा लगेगा कि मैं इसी को तो ढूंढ रहा था जो मेरे दर्द की दवा बन जाए, और आप फाइनली इस इंसान को उसके दर्द की दवा मिल जाएगी। ये इंसान बिल्कुल भी खुश नहीं होगा, ठीक है, अपनी लाइफ में बहुत दुखी रहेगा और जब आप उनके ज़िंदगी में जाओगे तो धीरे धीरे आप उसको उस दर्द से बाहर निकाल पाओगे। ये इंसान आपको हील करेगा और आप इस इंसान को भी हील करोगे। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे भी हैं कि आपका खुद का भी ब्रेकअप हो चुका होगा शादी से पहले और आप दोनों भी एक दूसरे को हील कर सकते हो। दोनों को भी पुरानी यादों से बाहर निकलने की बहुत ज़रूरत होगी। अगर आपको नहीं तो आपके पार्टनर को डेफिनेटली होगी कि पुरानी यादों से बाहर निकलना है, एक नई ज़िंदगी की शुरुआत करनी है और वो सब कुछ पॉसिबल होगा आप दोनों के शादी के बाद। एक्वेरियस जेमिनाई राशि हो सकती है उनकी, ठीक है, तो बहुत दुखी होंगे वो। ऐसे भी हो सकता है कि इंसान के लाइफ में बहुत धोखेबाज लोगों ने एंट्री मारी है, ठीक है, बहुत धोखेबाज लोग इनके लाइफ में आए और चले गए। तो इसका जैसे कि विश्वास ही उठ गया था कि इसको कोई सच्चा और अच्छा साथी मिलेगा कि नहीं, लेकिन आपके रूप में वो अच्छा और सच्चा जीवन साथी इसको मिलने वाला है, जिसके ऊपर ये विश्वास कर सकता है, जिसके ऊपर आंखें बंद करके अपनी सारी ज़िंदगी वो बिता सकता है। ऐसा लाइफ पार्टनर आपके रूप में उसको मिलने वाला है। सेवन ऑफ पेंटिकल्स, बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग करने वाला आपका पर्सन होगा future spouse, ठीक है, बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग करेंगे, इन्वेस्ट करेंगे तो बहुत सोच समझ कर करेंगे। मतलब कोई जैसे कि देखो, जिस इंसान ने अपनी ज़िंदगी में धोखे खाए ना, वो इंसान कदम फूक फूक कर ही रखता है। तो ये इंसान बस वैसा ही होगा। तो आगे बढ़ना है लाइफ में तो कदम फूक फूक कर रखेगा, कभी भी जल्दबाजी में गलत डिसीजन लेकर अपना खुद का नुकसान ये इंसान नहीं करेगा। कहीं इन्वेस्ट भी करना है तो पूरी तरह से सोचोगा कि उसका क्या फ़ायदा हो सकता है, ठीक है। और जब आपके साथ शादी करनी है तो भी सोच समझ कर ही इंसान डिसीजन लेने वाले हैं। ऐसा नहीं कि आपको देख लिया और तुरंत हाँ बोल दिया, ऐसा नहीं होगा। ये इंसान जब आपको देखने को आएंगे तो ये बोलेंगे कि मुझे थोड़ा वक्त दो, और फिर सोच समझ कर जब उनको सही लगेगा कि हाँ यही है वो इंसान जिसके साथ मैं शादी करके अपनी सारी ज़िंदगी बिता सकता हूँ, तब जाके वो इंसान आपको हाँ बोलेगा, ठीक है। तो सोच समझ कर डिसीजन लेने वाला इंसान हो ये इंसान, बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल इन्वेस्ट करने वाला है, ठीक है। और इसने जो कुछ भी अपने लाइफ में इन्वेस्ट की है उसका बहुत उसको फ़ायदा होगा आगे जाकर, लॉन्ग टर्म, ठीक है, बहुत फ़ायदा होगा आगे जाकर। राशि टोरस वर्गो कैप्रिकॉन भी हो सकती है।
देखो अब मैं और क्या बोलूँगा, इस, इस इंसान ने बहुत धोखे खाए हैं अपने ज़िंदगी में, बहुत ज़्यादा धोखे खाए हैं। ये इंसान जब आपके लाइफ में आएगा ना तो आप समझ जाओगे कि ये इंसान कितना दर्द में है। मतलब आपसे बात भी करेगा तो बहुत उदास होकर, ज़्यादा से ज़्यादा दस महीने या सात महीने लगेंगे इस इंसान को उस दर्द से बाहर निकालने के लिए आपको। जब आप इस इंसान की लाइफ में एंट्री करोगे तो ये इंसान पूरी तरह से अंदर से टूटा हुआ सा होगा। और आपको जब शुरुआत में आप इस इंसान से बात करोगे तो इंसान उदासी छाई होगी इस इंसान के दिल में, तो कुछ बहुत ज़्यादा हंस हंस के बात नहीं करेंगे आपसे, क्योंकि उस इंसान को एक मन में डर होगा कि यार पहले भी धोखा मिला है, पता नहीं क्या होगा। ये डर उस इंसान के मन में हमेशा रहेगा क्योंकि उसने वो दर्द सहा है, उसने वो धोखा खाया है। तो आपके साथ शादी करेंगे, सोच समझ कर करेंगे, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं एक मन में डर होगा कि यार पता नहीं क्या होगा, पता नहीं ये भी क्या उसके जैसा निकलेगा या निकलेगी जिसने मुझे धोखा दिया। तो टेन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी इस इंसान को ऐसा भी हो सकता है कि इंसान बहुत भोला है और इसको लाइफ में पद पद पर धोखे मिले हैं, जो भी मिला धोखा दिया, जो भी मिला धोखा दिया। तो ये इंसान एक, एक डर बैठ गया इसके मन में कि यार लोग मेरे साथ धोखा ही क्यों करते हैं, मैं जिस पर भी विश्वास करता हूँ वो मेरे पीठ में खंजर क्यों खोपते हैं। तो ये इंसान बड़ा ही उदास और बड़ा ही दुखी हो सकता है अपने लाइफ में, ठीक है। और इस इंसान के दर्द का, इस इंसान के जो भी टेंशन, उसका दी एंड हो जाएगा जब आप दोनों की शादी होगी। आप इस इंसान को इस कदर नर्चर करने वाले हो, आप इस कदर इस इंसान की केयर करने वाले हो कि इंसान हैरान रह जाएगा कि कोई सच्चा प्यार करने वाला भी ज़िंदगी में है। इसके बा-, इस बात पर इसका विश्वास नहीं हो पाएगा क्योंकि उसको आदत नहीं है सच्चे प्यार की। बहुत ज़्यादा प्यार भरी एक नई शुरुआत इस इंसान के लाइफ में होने वाली है जब उसकी आपसे शादी होगी। सोचा भी नहीं होगा कि उसको इतना ज़्यादा प्यार करने वाला पार्टनर मिलेगा। देखो गाइज, ये इंसान भर भर के आपको प्यार देगा, ठीक है, क्योंकि जब इसको समझ में आएगा कि आप उन लोगों में से नहीं हो जो लोग धोखा देते हैं, जो फरेब करते हैं, जो साथ छोड़ देते हैं, आप उन लोगों में से नहीं हो। जब इसको ये एहसास हो जाएगा तब जाके इंसान आपको भर भर के प्यार देगा और इसको जल्द ही समझ में आएगा कि आप कैसे इंसान हो, आप सच्चे दिल के सच्चे इंसान हो। यहाँ पर राशि कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसी भी है, ठीक है। रिबर्थ हो जाएगा डेफिनेटली। मैंने बोला ना, इस इंसान के दुखों का अंत होने वाला है। जब आप दोनों की शादी होगी तो मुझे बहुत ऐसी एनर्जी आ रही कि जैसे कि आपका भी रिबर्थ हो जाएगा और इस इंसान का भी रिबर्थ हो जाएगा। मुझे ऐसा लगता है कि आपके भी लाइफ में आपने बहुत दुख और दर्द सहे हैं।
आपको भी इतना कुछ दर्द मिला है अपनी ज़िंदगी में, वो चाहे किसी भी बात को लेकर हो सकता है, ज़रूरी नहीं कि हर किसी को धोखा मिला, वो कोई भी बात हो सकती है। किसी को परिस्थिति ने रुलाया है, किसी को फाइनेंस की वजह से रोना पड़ा है, कुछ भी टेंशन हो सकती है, तो वो सारे दर्द, वो परेशानी, वो दुख सबका दी एंड होने वाला है। और आप दोनों का जैसे कि एक रिबर्थ हो जाएगा एक दूसरे के साथ शादी करके। और बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जी यहाँ पर यह है कि आप दोनों की खूबसूरत ज़िंदगी की नई शुरुआत होगी जो आपने कभी सोची भी नहीं होगी। हमेशा दुख में रहने वाले, हमेशा दर्द सहने वाले आप दोनों जब मिल जाओगे और जब आप दोनों एक दूसरे को हील करोगे तो इतनी खूबसूरत ज़िंदगी आप दोनों की होगी कि आप दोनों का विश्वास भी नहीं होगा कि हम कैसे थे शादी के पहले और आज हम कितने खुश हैं अपनी ज़िंदगी में। और बॉटम में देखो नाइन ऑफ कप्स, उस इंसान की भी आपको शादी करके सारे सपने, सारे इच्छाएं पूरी होने वाली हैं और आपकी भी उस इंसान के साथ शादी करके सारी इच्छाएं, सारे जो भी सपने देखे थे आपने शादी को लेकर, सारे सपने पूरे होंगे। बहुत ब्यूटीफुल एनर्जी है। यहाँ पर कुछ लोग ऐसे भी है कि आप दोनों एक दूसरे को बहुत सपोर्ट करने वाले हो। अगर फाइनेंशियल प्रॉब्लम भी है इस इंसान के लाइफ में तो आप दोनों मिलकर एक दूसरे को सपोर्ट करोगे और उस फाइनेंशियल कंडीशन से आप बाहर निकल जाओगे। पाँच महीने तक हो सकता है, पाँच महीने तक आप दोनों के शादी के बाद कुछ फाइनेंशियल प्रॉब्लम को भी आपको दोनों को जूझना पड़ सकता है, लेकिन ऐसा नहीं कि बहुत टेंशन होगी, आप उस प्रॉब्लम से निकल जाओगे। हो सकता है कि शादी के लिए इस इंसान ने कर्जा निकाला हो, ईएमआई भरना हो, कोई भी हो सकता है, ठीक है। तो शादी के बाद पाँच महीने तो थोड़ी तंगी रह सकती है, फिर उसके बाद सब कुछ धीरे धीरे ठीक होता जाएगा और आपके दोनों के सारे ड्रीम कंप्लीट होंगे, ठीक है। तो ये कुछ एनर्जी यहाँ पर आई है। और यहाँ पर एक खास बात है कि ये इंसान भी आपको बताएगा कि उसने अपने लाइफ में कितना अकेलापन और कितना दुख सहा है। आप भी उनको बताओगे कि आपने भी अपने लाइफ में कितना दर्द और कितना टेंशन, जो कुछ भी आपको झेलना पड़ा है, ज़िंदगी ने जो कुछ भी आपको दिखाया है, वो सारी बातें आप दोनों भी एक दूसरे के साथ शेयर करने वाले हो। और क्या है, एंजल क्या बताना चाहते हैं आपको? एंजल आपको बताना चाहते हैं कि जो भी चीज़ आप चाहते हो, अबंडेंस, देखो आपके ज़िंदगी में धीरे धीरे सब कुछ ठीक होने वाला है। अगर अभी आपके लाइफ में फाइनेंशियल प्रॉब्लम है तो वो सारे हटने वाले हैं शादी के बाद, ठीक है। आप दोनों मिलकर इतना कुछ कमाओगे, इतना कुछ अच्छा करोगे, अपना परिवार इतना अच्छे से चलाओगे कि किसी भी चीज़ की आपको कमी नहीं होगी। सक्सेस डेफिनेटली, जो कुछ भी आप करोगे शादी के बाद, हो सकता है बहुत लोग यहाँ पर ऐसे भी है कि शादी के बाद आप दोनों मिलकर कोई बिजनेस स्टार्ट कर सकते हो, यहाँ पर ऐसी एनर्जी है, तो सक्सेस होने वाले हो आप उसमें भी, और ये रिश्ता भी सक्सेसफुल रहेगा। और आपको ऐसा लगेगा कि इस इंसान के साथ शादी करके आप सक्सेस हो गए, मतलब अब आगे की ज़िंदगी बहुत ही ब्यूटीफुल आपकी जाने वाली है, ठीक है। और लुक फॉर अ साइन, आपको कुछ साइन मिल रहे हैं, शायद आप अनदेखा कर रहे हो, ठीक है। कुछ साइन ऐसे मिल रहे हैं जिनको देखना बहुत ज़रूरी है आपका। एंजल आपको कहती है कि उन साइन को देखो, समझो, ठीक है। इस डेक से देख लेते हैं क्या है। सोलमेट हो सकते हो आप एक दूसरे के। बहुत ब्यूटीफुल एनर्जी यहाँ पर आ चुकी है कि जिसके साथ आपकी शादी होगी आप एक दूसरे के सोलमेट हो सकते हो। इससे बढ़िया रिश्ता और कौन सा हो सकता है गाइस। आप एक दूसरे की बहुत ज़्यादा केयर करने वाले हो, बहुत ज़्यादा, ठीक है। और, और क्या है, मैच्योरिटी उस इंसान के अंदर बहुत ज़्यादा होगी और क्रिएटिविटी भी गजब की रहने वाली है। इस रिश्ते में वो इंसान हर वक्त एक नयापन लेकर आने की कोशिश करेगा और उसके अंदर मैच्योरिटी की कोई कमी नहीं होगी। आपको वो इंसान हर बात को समझ लेंगे। अगर आपसे कोई गलती भी हुई तो वो इंसान आपको माफ़ करेंगे, आपको समझेंगे कि हाँ यार ये थोड़ी बच्ची, मतलब हो सकता है कि आप में थोड़ा बचपना हो और ये इंसान बहुत मैच्योर हो, तो वो इंसान आपको हर वक्त समझ लेंगे, जान लेंगे, कोशिश करेंगे समझने की। मैच्योरिटी उनके अंदर बहुत होगी और क्रिएटिव पर्सनैलिटी होगी। हो सकता है क्रिएटिव फील्ड में जॉब करते हो, ऐसा भी हो सकता है। और इस रिश्ते में कुछ नयापन, हर वक्त कुछ नयापन। आपका बर्थडे आएगा तो ये आपको बहुत अच्छा कोई सरप्राइज देंगे। जब आपकी शादी की सालगिरह आएगी तो बहुत अच्छा कुछ सरप्राइज देंगे, कुछ कैंडल लाइट डिनर, ऐसा कुछ जो आपने सोचा भी नहीं होगा। हमेशा एक क्रिएटिव तरीके से आपको सरप्राइज करने में इस इंसान को मज़ा आएगा, ठीक है। और इस रिश्ते को बहुत ही अच्छी तरह से निभाएंगे, बहुत अच्छी तरह से। और आपको ऐसा लगेगा कि हाँ यही बेस्ट है मेरे लिए, ठीक है। आपको बिल्कुल इस इंसान के साथ शादी करके कोई पछतावा नहीं होने वाला, ठीक है। आप दोनों संघर्ष कर सकते हो शादी के बाद, ठीक है। थोड़ा संघर्ष आपके ज़िंदगी में रह सकता है, लेकिन ऐसा इंसान अगर साथ हो तो फिर संघर्ष करने में भी एक अलग ही मज़ा है कि इसके लिए आप कुछ भी कर सकते हो, ठीक है। अगर सामने वाला इंसान आपसे प्यार ना करता हो और उसके साथ अगर आपको लाइफ में संघर्ष करना है, टेंशन है, तो आपको बहुत मुश्किल जाएगा वो। लेकिन एक ऐसा इंसान जो आपसे प्यार बहुत करता है, जो आपके लिए हर चीज़ करने के लिए तैयार है, तो उसके साथ संघर्ष भी आप हंसते हंसते झेल जाओगे और बहुत ही खूबसूरत आपकी ज़िंदगी रहेगी। कब तक होगी आपकी शादी, देखते हैं कब तक होगी। इनका कोई स्टील का बिजनेस भी हो सकता है, ठीक है। और लोहे, लोहे के जो बिजनेस होते हैं वो भी हो सकता है। बिल्डर भी हो सकते हैं, कला क्षेत्र में बहुत ज़्यादा हो सकते हैं, क्रिएटिव फील्ड में ज़्यादा मुझे एनर्जी आ रही है कि वो क्रिएटिव फील्ड में हो सकते हैं, मीडिया में हो सकते हैं, टीचर हो सकते हैं, मोटिवेशनल स्पीकर हो सकते हैं। और यहाँ पर मुझे एक बात और दिखाई दे रही कि इंसान हो सकता है कि शेयर मार्केट में भी हो, ठीक है, ओके। और कुछ लोगों के लिए ये डॉक्टर भी हो सकते हैं, ठीक है। हॉस्पिटल हो सकता है जहाँ पर बेबी का जन्म होता है ना, ऐसी कोई हॉस्पिटल इनकी हो सकती है, ऐसा भी हो सकता है, ठीक है। ओके, और फ्रीडम बहुत पसंद है इस इंसान को। इस इंसान को कोई रोके टोके अच्छा नहीं लगता, इसको फ्रीडम बहुत ज़्यादा पसंद है। स्पिरिचुअल होंगे, बहुत स्पिरिचुअल होंगे, ठीक है। और इस इंसान को ड्रिंक, अगर ये लड़का है तो हो सकता है कि इनको ड्रिंक का बहुत शौक हो, ड्रिंक करेंगे वो शादी के बाद भी, ठीक है। और देखते हैं कितना वक्त लगेगा। इनको गार्डनिंग करने का भी बहुत शौक होगा, पेड़ पौधे लगाने का भी बहुत शौक होगा, ठीक है। और क्या है, इनको घूमने का बहुत शौक होगा, ठीक है। बहुत ज़्यादा आपको भी घुमाने के लिए लेकर जाएंगे और खुद भी घूमेंगे, शौक है इनको घूमने का। ओके, अब देखते कब तक होगी शादी। पाँच महीने लग सकते हैं। देखो गाइज, ये ऐसा इंसान होगा कि इसके लिए ना बहुत रिश्ते आएंगे, ठीक है। जितने भी रिश्ते आएंगे तो वो हर कोई इससे, इसके साथ शादी करने को चाहेगा, ठीक है। या ये वाइस वर्सा भी हो सकता है कि आपके लिए एक साथ चार पांच रिश्ते आए और वो रिश्ते हर कोई चाहे आपसे शादी करना, और कुछ कंपटीशन ही लग सकती है, जैसे कि, कि वो कहता है मैं शादी करूंगा, वो कहता है मैं शादी करूंगा, या ऐसे आपकी तरफ से हो सकता है कि आपको भी इस इंसान के साथ शादी करनी है और इसके लिए चार पांच रिश्ते और आए हैं और वो लोग भी बहुत ज़्यादा कोशिश कर रहे हैं इसके साथ शादी करने की, ऐसा हो सकता है, ठीक है। जैसा होता है ना, रिश्ते आते ही नहीं हैं और फिर आते हैं तो एक साथ आते हैं और फिर सब हाँ बोलते हैं, ऐसा होता है कभी-कभी। तो ऐसा कुछ आपके बारे में भी होना वाला है, ओके। तो ये बात है। और पाँच महीने का वक्त दिखाई दे रहा है यहाँ पर, लेकिन संघर्ष रहेगा, ठीक है, मुश्किल हो सकती है कुछ, लेकिन हाँ शादी आपकी हो जाएगी फाइनली, ठीक है। पाँच महीने का वक्त यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और जब आप दोनों शादी करोगे ना, तो शादी के पहले आपको ऐसा लगेगा कि ये इंसान आपसे प्यार नहीं करता है, ठीक है। जैसे कि मैंने पहले आपको बता दिया था कि जब आप शादी करके जाओगे तो इंसान थोड़ा उदास रहेगा, वो आपके साथ ऐसा हंस खेल कर नहीं रहेगा क्योंकि उसका दिल टूटा हुआ है। उसका पहले तो विश्वास नहीं होगा आपके ऊपर कि आप उनसे प्यार करोगे भी या नहीं करोगे। उसको तो डर लगा रहता है कि कोई भी उसके साथ धोखा करता है, आप भी धोखा कर सकते हो, ठीक है। कुछ नोकझोंक हो सकती है आप दोनों के बीच में इस वजह से कि वो इंसान हंसता ही नहीं है, आपके साथ वो खुश रहता ही नहीं है। ऐसे कुछ हालात आप दोनों के बीच में हो सकते हैं शादी के बाद दो महीने तक। और जब ये इंसान आपको जानेगा, पहचानेगा, जब इसको पता चलेगा कि आप धोखेबाज नहीं हो, आप एक अच्छे और प्योर इंसान हो, लॉयल हार्ट हो, तब वो अपना सब कुछ दे देंगे आपको, अपना दिल, अपना सब कुछ, ठीक है। तो ऐसे कुछ एनर्जी यहाँ पर है। तो कुछ लोगों के लिए दो महीने का वक्त और कुछ लोगों के लिए पाँच महीने का वक्त यहाँ पर दिखाई दे रहा है और कुछ लोगों के लिए तीन महीने का वक्त भी दिखाई दे रहा है। आपने बहुत इंतज़ार किया है शादी का। हो सकता है यहाँ पर कुछ लोग ऐसे हैं कि जो तीन महीने से लगातार रिश्ते आ रहे हैं लेकिन कुछ हो नहीं रहा है। तो आने वाले तीन महीने, दो महीने या पाँच महीने के अंदर आपकी शादी हो सकती है या इस इंसान की एंट्री आपके लाइफ में हो सकती है। अब कर लो कोई सवाल, हम देखते हैं यस नो। जो भी आपका शादी को लेकर सवाल है उसको पूछेगा, अपने भगवान से प्रे कीजिएगा, भगवान आपको क्या आंसर देते हैं देखते हैं। यूनिवर्स प्लीज़ हेल्प मी। मेरे जो व्यूवर्स हैं उनका जो भी सवाल है उनके जवाब के आंसर क्या है। Universe please help me. Wow guys, बहुत जल्दी आपको जवाब दे दिया, बहुत जल्दी दे दिया। आंसर यहाँ पर यस है। जो भी आपका सवाल है उसका आंसर यहाँ पर यस आ चुका है और बहुत फास्ट आंसर आपको दिया है भगवान ने, ठीक है। तो नाराज़ मत होना, ठीक है। जो भी आपका सवाल है वो काम आपका बन जाएगा। अब हम र्यून्स की रीडिंग करेंगे, देखते हैं क्या आता है आपके लिए। बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जी यहाँ पर आ चुकी है गाइस, टेंशन लेने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। जिसके भी साथ आपकी शादी होगी ये इंसान बहुत ही वॉरियर होगा, ठीक है। मिलिट्री में भी हो सकता है कुछ लोगों के लिए। इसमें लीडरशिप क्वालिटी गजब की होगी, ठीक है। लीडरशिप क्वालिटी तो इतनी गजब की होगी कि आप खुद हैरान रह जाओगे। इस इंसान को हर जगह पर अपनी जीत हासिल करना बहुत पसंद होगा और वो करेंगे भी। इस इंसान ने अपनी लाइफ में बहुत सैक्रिफाइस किए होंगे, ठीक है। और हो सकता है कि आपके लिए भी इंसान हमेशा सैक्रिफाइस करे। जब आप दोनों की शादी होगी ना तो आप दोनों की एक न्यू लाइफ स्टार्ट होने वाली है, एक न्यू लाइफ, ठीक है। जैसे इस इंसान को भी लगेगा कि देखो पहले भी रिबर्थ यहाँ पर आ चुका है, इस इंसान को भी लगेगा कि यार ऐसी ज़िंदगी तो नहीं थी मेरी पहले, और आपको भी ऐसा फील होगा कि यार ऐसी ज़िंदगी मेरे पहले नहीं थी, ये कुछ अलग ही है, ये कुछ हटके, ये कुछ मैजिक है, चमत्कार है। तो एक नई ज़िंदगी की नई शुरुआत करोगे आप जब आप दोनों की शादी होगी। तो बहुत ही सक्सेसफुल ये रिश्ता रहने वाला है, इसमें कोई टेंशन नहीं होगी, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। तो अब नाम के अक्षर देख लेते हैं, उनके नाम का अक्षर क्या होगा। चार महीने, किसी के लिए चार महीने का वक्त लग सकता है शादी के लिए। यहाँ पर छः नंबर भी मुझे दिखाई दे रहा है, किसी के लिए छः महीने भी लग सकते हैं। शादी के बाद हो सकता है कि इनकी मदर की वजह से आप दोनों के बीच में कोई नोकझोंक चलती रहे, हो सकता है। इनकी माँ की वजह से आप दोनों के बीच में कुछ झगड़े हो सकते हैं, लेकिन बाद में आपको रियलाइज़ हो जाएगा कि इनकी मदर की वजह से आप अपने पार्टनर को नाराज़ नहीं कर सकते हो, तो बाद में आप हैंडल करना सीख जाओगे, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है।
जे से उनका नाम शुरू हो सकता है, ए से नाम शुरू हो सकता है, ट्वेंटी टू बर्थ डेट हो सकती है, सी से नाम शुरू हो सकता है, ट्वेंटी सिक्स ये बर्थ डेट भी हो सकती है, इस दिन आपकी पहली मुलाकात हो सकती है, ये शादी की डेट हो सकती है। जितने भी नंबर यहाँ पर आएंगे, नंबर सेवन, नंबर यहाँ पर ट्रस्ट, बहुत ट्रस्ट करोगे आप भी उनके ऊपर करोगे, और पहले स्टार्टिंग में वो इंसान नहीं कर पाएगा आपके ऊपर, ठीक है। जितने धोखे उसने खाए हैं अपने लाइफ में, स्टार्टिंग में नहीं कर पाएगा, लेकिन जब एक बार उसका विश्वास होगा तो फिर पूरा विश्वास होगा कि हाँ अब यही है जिसके ऊपर मैं विश्वास कर सकता हूँ। नाम सी से शुरू हो सकता है। ये इंसान घूमने का बहुत शौकीन होगा, आपको भी ये दुनिया घुमाने के सपने दिखाएंगे और वो आपको लेकर भी जाएंगे, ठीक है। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे भी हो सकते हैं कि आप बहुत लॉन्ग डिस्टेंस में हो, आपका मायका और आपका ससुराल बहुत दूर दूर हो, या कुछ लोग तो अलग कंट्री में भी जा सकते हैं शादी के बाद। सी से बार, यहाँ पर जी से, ठीक है, जी से नाम शुरू हो सकता है, ए से शुरू हो सकता है। पावर, इस इंसान के अंदर पावर बहुत होगी, जहाँ पर भी इंसान होगा उसके हाथ में पावर होगी, ठीक है। और स्टॉप, ये कभी इस इंसान को रुकना समझ में ही नहीं आता। ये इंसान सक्सेस की सीढ़ियाँ चढ़ता जाएगा, कभी रुकेगा नहीं, ठीक है। यहाँ पर थर्टी वन नंबर है, वापस की इसमें अंदर बहुत पावर होगी। हालात से इसने अपनी ज़िंदगी में कितने धोखे खाए, लेकिन फिर भी ये टूटा क्या, हिम्मत हारा क्या, नहीं, ये फिर से उठकर आगे बढ़ा। तो बहुत पावर है इसके अंदर। नंबर सोलह, नंबर ट्वेंटी थ्री, चौदह, कर्क राशि हो सकती है उनकी, सैजिटस हो सकते हैं, पी से नाम शुरू हो सकता है, टोरस राशि हो सकती है, इनका कोई यूनिफॉर्म हो सकता है। कर्मा पर बहुत बिलीव करेगा ये पर्सन, लकी रहेगा आपके लिए और आप भी उनके लिए लकी रहोगे। चेंज हो जाने वाली है आप दोनों की लाइफ एक दूसरे के साथ शादी करके। उस इंसान को भी लगेगा कि मेरी पूरी ज़िंदगी बदल चुकी है, आपको भी ऐसा लगेगा कि यार मेरी तो पूरी ज़िंदगी बदल चुकी है जब से मैंने इसके साथ शादी की। इतनी ब्यूटीफुल लाइफ आपकी होगी। पाइसी हो सकते हैं, एक्शन लेने में बहुत ज़्यादा देर नहीं लगाएंगे। आज का काम आज अभी इस वक्त करेंगे, आज का काम कल परसों ऐसा नहीं होगा। टी से उनका नाम शुरू हो सकता है, number six, number three birth date हो सकती है। और यहाँ पर क्या है, सत्रह, यहाँ पर है डब्ल्यू, नाम सरनेम भी शुरू हो सकता है डब्ल्यू से, आर से हो सकता है। यहाँ पर है नो, इस इंसान को जो होता है ना हर बात के लिए नो कहते हैं, ठीक है, आप कुछ भी पूछोगे तो नो। तो इस इंसान का ऐसा नहीं होगा, कभी भी ये ना नहीं कहेंगे आपको, हर चीज़ के लिए हाँ बोलेंगे, आपको खुश रखने की पूरी कोशिश करेंगे। आप बोलो शॉपिंग के लिए चलो तो चलो, आप बोलो मुझे ये चाहिए वो चाहिए, ये शॉपिंग करनी है वो करनी है, करो, तुम्हें जो चाहिए वो करो, किसी भी चीज़ के लिए ना आपको सुनने को नहीं मिलेगा। नंबर सेवन, ब्लॉसम, मैंने जैसे कि बोला ना इस इंसान का भी दिल टूटा होगा और कुछ लोग यहाँ पर ऐसे भी कि आपका दिल टूटा होगा, तो आप दोनों की लाइफ ब्यूटीफुल होने वाली है। जो दर्द दुख है वो सब भूल जाओगे, आपके आपके साथ जैसे कि जस्टिस होगा। और अगर उस इंसान के साथ कोई बेईमानी हुई है, किसी ने बेईमानी की है, तो उसके साथ जस्टिस होगा आपके साथ शादी करके। जैसे कि भगवान ने आप दोनों को एक दूसरे के लिए बनाया है कि तुम जाओ और एक दूसरे की ज़िंदगी को खूबसूरत बनाओ।
एंगेजमेंट में बहुत अच्छी डायमंड रिंग भी आपको मिल सकती है, बहुत खूबसूरत रिंग मिल सकती है। और हेल्प, इस इंसान की हेल्प बहुत होगी आपको हर काम में, ठीक है। वापस वही एनर्जी के इंसान मिलिट्री में हो सकता है, पुलिस में हो सकता है, इसके हाथ में बहुत पावर हो सकती है, या कोई ऐसा लाइसेंस हो सकता है इनके पास, या ऐसा कोई जॉब या ऐसा कोई बिजनेस ये करते होंगे जहाँ पर ऐसे बनाते हैं, ठीक है। ओके, तो पावर बहुत होगी। फ्रीडम, इनको फ्रीडम की बहुत चाहत है। आई से उनका नाम शुरू हो सकता है, स्कॉर्पियो हो सकते हैं, ग्यारह नंबर है ट्विन फ्लेम जर्नी से यहाँ पर कुछ लोग हो सकते हैं। जे से नाम शुरू हो सकता है, टी से हो सकता है, थर्टी वन बर्थ डेट हो सकती है, डी से नाम हो सकता है, ट्वेंटी नाइन बर्थ डेट हो सकती है, यहाँ पर कैप्रिकॉन हो सकते हैं, बारह तेरह सॉरी तेरह बर्थ डेट हो सकती है। और आप दोनों एक दूसरे के लिए बहुत लकी साबित रहने वाले हो, एक दूसरे के लिए बहुत लकी। उनको भी ऐसा लगेगा कि हाँ तुम मेरे लिए बहुत लकी है, और आपको भी ऐसा लगेगा कि हाँ यार ये इंसान मेरे लिए बहुत लकी है, ठीक है। तो ये कुछ एनर्जी यहाँ पर आई है। बहुत ही खूबसूरत आपका रिश्ता रहने वाला है गाइज, ठीक है। आई होप आपको रीडिंग पसंद आई होगी। Like, share and subscribe. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।